Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ, साइकोथेरेपिस्ट हूँ और Kelkar Tulankar psychiatry nursing home Ghodbunder Thane में एज अ साइकेट्रिस्ट कई सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। आज हम ईटिंग डिसऑर्डर्स के बारे में बात करेंगे। ईटिंग डिसऑर्डर्स ये मेल्स के मुकाबले फीमेल्स में ज़्यादा होता है। जनरली जो ये प्रॉब्लम होता है ये अपर मिडिल क्लास या एकदम डेवलप कंट्रीज़ में या फिर रिच फैमिलीज़ में होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और दूसरा यानी ये जो है ये प्रॉब्लम ज़्यादातर हमको मॉडल्स में, एक्ट्रेसेस में या डांसर्स में या एथलेट्स में या फिर टीनेजर्स में मिलते हैं। अब इसका कारण ये है कि ये लोग जो मैंने अभी बताया सब, ये लोग फिगर कॉन्शियस बहुत होते हैं क्योंकि उन्हें बहुत मेंटेन करना पड़ता है, साइज ज़ीरो मेंटेन करना पड़ता है। और टीनेज के बारे में बोला जाए तो टीनेजर्स वैसे ही बहुत कॉशियस होते हैं, पीयर प्रेशर्स में या कमेंट्स ना हो इसके वजह से वो ज़्यादा कॉशियस रह के अपने फिगर के बारे में सोचते हैं। और ये सभी लोग डाइटिंग बहुत करते हैं, लेकिन वो डाइटिंग करते करते कब वो ओवर डाइटिंग हो जाता है उन्हें भी समझ में नहीं आता है। ये एक में, चार में से एक फीमेल को होने के चांसेस है। यानी देखिए कि इतना कितना ये इम्पोर्टेंट है और कितना ये सीवियर होते जा रहा है। अब इसमें दो प्रकार के ईटिंग डिसऑर्डर्स हैं, एक है Anorexia Nervosa और दूसरा है बुलेमिया नर्वोजा। फर्स्ट हम बात करेंगे Anorexia Nervosa पे। Anorexia Nervosa में आ, क्या होता है कि जो पेशेंट है या जो भी व्यक्ति है वो भूख लगती है लेकिन अपना वेट ना बढ़े इस वजह से खाना ही बंद कर देता है। वो उसे भूख भी लगे तो भी वो अवॉइड करता है और आ, अगर किसी ने ज़बरदस्ती की खाने की तो भी वो खाता नहीं है, वो चिड़चिड़ करके वहाँ से निकल जाता है, या फिर लोग ज़बरदस्ती ना करें इसलिए वो टाल देते हैं, या फिर बाद में अकेले खाने के लिए बैठते हैं। अब इसमें खाने की तो इच्छा बीच में बीच में होती है, लेकिन अगर वो खाए तो फिर खाने के बाद उन्हें गिल्ट भी आता है कि अगर मेरा वज़न बढ़ गया तो, इसलिए वो वॉमिटिंग हाथ मुंह में हाथ डाल के उंगलियां डाल के वॉमिटिंग करते हैं, या फिर आ, पेट साफ होने के लिए मेडिसिन्स लेते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूल्स में से खाना बाहर निकल जाए। और फिर उसके साथ साथ एक्सरसाइज बहुत करते हैं ताकि उनका वेट ना बढ़े। ऐसा देखा गया है कि ऑलमोस्ट जो एक्चुअली बॉडी वेट होना चाहिए एक पर्टिकुलर मेल या फीमेल का, उससे उनका 15% कम हो जाता है वेट, और सिर्फ हड्डी और स्किन ही दिखते हैं, मांस तो दिखता ही नहीं है सिवियर केसेस में। बॉडी इमेज डिस्टॉर्शन, यानी उनको बहुत डर रहता है फैटनेस का, और उसकी वजह से वो खाने का भी डर उनके मन में बैठ जाता है और इसलिए वो अवॉइड करते हैं। कंटिन्यूस अपने आप को मिरर में देखते हैं, उनको डर लगा रहता है कहीं मैं यहाँ से मोटी ना हो गई, वहाँ से मोटी ना हो गई, इसलिए वो, और हर बार जब भी वो मिरर में देखते हैं उनको यही लगता है कि मैं मोटी हो गई हूँ, मैंने और खाना कम करना चाहिए और एक्सरसाइज करनी चाहिए। उनको घर वाले भी समझाते हैं कि तुम्हें एक्सरसाइज करने की ज़रूरत नहीं है, तुम एकदम अच्छी हो और तुम बहुत लूज़ कर चुकी हो वेट, लेकिन उन्हें वो सेटिस्फैक्शन मिलता ही नहीं है और वो कंटिन्यूस एफर्ट्स करते रहते हैं। कभी-कभी वो ऑब्सेशन में बदल जाता है, यानी उन्हें ही पता नहीं चलता कि वो ऑब्सेस्ड कब हो गए हैं वज़न को लेके और उन्हें कब तकलीफ हो रही है। अब इसमें क्या है कि दो चीज़ें हैं, एक तो साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता ही है, प्लस फिजिकल यानी मेडिकल प्रॉब्लम्स भी उनमें शुरू, शुरू हो जाते हैं, इसलिए वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम माना जाता है। क्योंकि अगर सिर्फ साइकोलॉजिकल होता तो एक बात थी, लेकिन इसमें साइकोलॉजिकल और फिजिकल यानी मेडिकल भी प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं। तो इसमें क्या होता है कि खाना कम करने की वजह से या न खाने की वजह से उन्हें न्यूट्रिशनल प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं, विटामिन्स कम हो जाते हैं, मिनरल्स, आयरन सब कम हो जाता है, कैल्शियम उन्हें जैसे चाहिए वैसा मिलता नहीं, उसकी वजह से बोन्स वीक हो जाते हैं, कंटिन्यूस उल्टियाँ कर करके डेंटल कैरीज शुरू हो जाती है, हाइड्रेशन प्रॉपर नहीं होता है, इसलिए किडनीज पे भी लोड आ सकता है, लीवर पे लोड आ सकता है, और इसमें कार्डियक प्रॉब्लम्स भी शुरू होते हैं, लो बीपी या हाई लो पल्स रेट, ये प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं, हार्मोनल चेंजेस काफ़ी लोगों में दिखने लगते हैं और उनके वजह से उनको मेंसेस बराबर नहीं आते महीने के, स्टरिलिटी आ जाती है। तो ये इतने सारे प्रॉब्लम्स उनको मेडिकली हो सकते हैं। अब इसका इन्वेस्टिगेशंस के बारे में बात किया जाए तो जनरली इन्वेस्टिगेशन से मेडिकल रीजंस के लिए ही करने चाहिए, क्योंकि एक आधा अगर पेशेंट ओपीडी में आया तो उन, उसकी सिचुएशन देख के हमें इन्वेस्टिगेट ज़रूर करना चाहिए ताकि उन्हें भी पता चले और हमें भी पता चले कि प्रॉब्लम्स कहाँ कहाँ हो गए हैं या हो सकते हैं। काफ़ी इसलिए सीबीसी करना, यानी हीमोग्लोबिन हमको पता चलेगा कितना है, क्रियाटिनिन करना, किडनी पे अगर कुछ प्रॉब्लम है तो पता चलेगा, लीवर टेस्ट करना ज़रूरी है और शुगर्स करना ज़रूरी है। काफ़ी लोगों में बिना खाने की वजह से शुगर्स लो हो सकते हैं, तो ये सब इन्वेस्टिगेशंस करना ज़रूरी है। एडिशनल यानी अगर हार्मोनल इम्बैलेंस अगर लग रहा है या इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस लग रहा है तो उसके रिलेटेड अगर आ, करना चाहे तो इन्वेस्टिगेशंस कर सकते हैं। मेजरली ये ओपीडी बेसिस पे ही ट्रीट करने का प्रॉब्लम है, इसमें एडमिशन की वैसे ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर फिजिकल प्रॉब्लम्स बढ़ गए हैं या फिजिकली कुछ मिल रहा है इन्वेस्टिगेशंस में तो फिर एडमिट करना ज़रूरी है, ताकि उन्हें एडमिट करके जो भी सप्लीमेंट्स देने हैं, जो भी मेडिसिन्स देना है दे सकते हैं। काफ़ी बार ऐसा होता है कि पेरेंट्स इन लड़कियों को या फिर इन पेशेंट्स को लेके आते हैं, तो इसलिए उनको फोर्स ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है, इसलिए एडमिट करना उसकी वजह से ज़रूरी हो जाता है। अब इसमें क्या होता है कि पहले एक तो मेडिसिन देना ज़रूरी है। अगर पेशेंट का, अगर डिप्रेशन में है या डिप्रेसिव कुछ फीचर्स लग रहे हैं या एंग्जाइटी है, ऑब्सेसिव है या फिर सुसाइडल हो सकते हैं, तो इसके लिए उन्हें मेडिसिन देना ज़रूरी है। उसके साथ साथ इंडिविजुअल काउंसलिंग, उनका वो पेशेंट का खुद का काउंसलिंग करना ज़रूरी है, पेरेंटल काउंसलिंग, फैमिली का काउंसलिंग, ये चीज़ें, उसमें कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपीज आते हैं। और इसके साथ साथ न्यूट्रिशनल सप्लीमेंटेशन, उसका भी प्रॉपर उनको चार्टिंग देना ज़रूरी है। इसमें और एक है हिप्नोथेरेपी, जो दिमाग में बैठ गया है, इतना ज़बरदस्त बैठ गया है कि मुझे खाना खाना नहीं है, मेरा बॉडी इमेज डिस्टॉर्ट हो रहा है, मुझे मैं मोटी हो रही हूँ, ये जो थॉट प्रोसेस है इसको बदलना ज़रूरी है। इसके लिए हिप्नोथेरेपी बहुत अच्छा काम करता है। तो ये थी Anorexia Nervosa के बारे में जानकारी। मेरे सेकेंड वीडियो में मैं दूसरा जो बुलिमिया नर्वोजा है उसके बारे में आपको जानकारी दूंगी। इन वीडियो के द्वारा मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मानसिक स्वास्थ्य को लेके या मानसिक बीमारियों को लेके जानकारी पहुंचाना चाहती हूँ। आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इनके बारे में जानकारी पहुंचे। आपको अगर कोई और इसके बारे में जानकारी चाहिए हो तो आप हमारे Kelkar Tulankar psychiatry nursing home के कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine five zero three three zero nine six one nine. नमस्ते।